फ्रेंट्स मेरे एक सब्सक्राइबर है और आपने कमिल बॉक्स में पूछा कि इंस्टीड आफ और आन बिहाफ अफ क्या है आप कहते हैं कि इन दोरों टॉपिक को लेकर अक्सर मैं कन्फ्यूज हो जाता हूँ तो फ्रेंट्स मैं आपसे कहूँगा कि आन बिहाफ आप पर मैं पहले ही वीडियो अप्लूट कर चुका हूँ उमेद करता हूँ कि आप वीडियो देख चुके हैं और आपको ये बात पता है अगर आप वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो मैंने आए के सिंबल में वीडियो का लिक दिया हुआ है तो आएए आज के इस वीडियो में इंस्टीड आपका सही इस्तेमाल देखें अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकान को हीट करें ताकि मेरा लेटिस वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंशागा इंस्टीड आफ का मतलब होता है के जगह पर या के बदले में या के बजाए जैसे अगर आपको कहना हो कि इंग्लिस रटने के बजाए सीखो तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे लर्ण इंग्लिस instead of cramming तो फ्रेंट्स आपने आप देखा मैंने बोला रटने के बजाए तो इसके लिए मैंने का instead of cramming या instead आपका मतलब होता है के बजाए अगर आपको कहना हो कि ठंड पानी पीने के बजाए गर्म पानी पियो तो sentence के लिए आप कहेंगे अगर आपको कहना हो कि चाय के बदले दूद पियो या चाय के बजाए दूद पियो तो sentence के लिए आप कहेंगे Keep silent instead of talking nonsense अगर आपको कहना हो कि दुस्मन बनाने के बजाए दोस्त बनाओ तो इस sentence के लिए आप कहेंगे Make friends instead of enemies तो friends आपने हैं देखा कि instead of का मतलब के बजाए या के बदले या के जगापर अगर आपको कहना हो कि मैं injection के जगापर दवा लेता हूँ तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I take medicine instead of injection तो उम्मीद करता हूँ friends कि आपको instead आपका मतलब समझ में आया कि instead आपका मतलब होता है के जगापर या के बदले या के बजाए यानि in place आप सम्झे तो friends अगर वाग है या आपको यह lesson समझ में आया तो क्या इस topic पर दो sentences comment box में लिखेंगे सिर्फ दो sentences comment box में लिखेंगे और मैं चेक करके बताओंगा कि आपने सही सीखा या गलत फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे lessons के साथ अब तक ये लिए वाए